हेलो स्टूडेंट्स अपना गुरकुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 9th स्प्रिंट बेच के नंबर सिस्टम चेप्टर का लेक्चर नंब करेंगे और इसके अलावा कुछ सिंपल नेवल के करेंगे और आगे आने वाले बाकी के दो लेक्चर के अंदर हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अलग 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 टाइप के करने की कोशिस करेंगे लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पिला है मेरी आप लोगों से request है कि अगर अभी तक आप लोगों ने इससे पहले का lecture और बाकी के lectures नहीं देखे हैं तो उन lectures को एक बार अच्छे से देख लीजिए उसके बाद में ये lecture देखना start कीजिए otherwise हो सकता है कि आप लोगों को यहां पे concept को समझने में थोड़ी difficulty हो सकती है तो आप लोग पहले इससे पहले के lectures को देखिए और उसके बाद में ये बाला lecture देखना start कीजिए आप लोगों को सारे concept आसानी से समझ में आ जाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो हमारा जो आज का topic है वो है rationalization जिसका ये तीन पार्ट में से पहला पार्ट होने वाला है सबसे पहले तो ये समझते हैं कि rationalization का actual में meaning क्या है तो देखो rationalization का simple meaning ऐसे मैं समझाओ आप लोगों को जैसे हमारे पास कोई एक number दे रख है irrational number है ठीक है उसके denominator में कोई number दे रख है वो irrational number है एक number है वो पूरा irrational है उसका denominator irrational है हमारा major focus यह है कि हमारे को इसके denominator में से irrationality को remove करना है अब इसका क्या मतलब हुआ जैसे इसको example से समझे तो देखो मैं इसका पहले मैं यहां पे जो rationalization पढ़ने वाले हम लोग उसमें हम केवल क्या करेंगे denominator का denominator का ही क्या करेंगे rationalization करेंगे numerator का automatically जो भी result आएगा वह निकल के आजाएगा तो देखो इसको concept को समझना वह ध्यान से मैंने यहां पर चार पास different different type के case बनाए है चार उपास और different cases को समझते हैं उसके बाद में question करेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा तो देखो ध्यान से सुनना rationalization of denominator का मतलब होता है remove irrationality from denominator मतलब denominator message जैसे अभी मैं इसको यहां पर example के तोर पर समझाओं यहां पर one upon root two दे रख है यहां root two क्या है irrational number है पहले बाद तो denominator है ठीक है और denominator होने के साथ में ही यह क्या है एक irrational number हमें क्या मतलब iston रसके इस ते हमें इस कि को क्या करना है धिमू करना है मतलब हमें यहां से simple सब्दों मैं बो लो ही तो यहां जो रखाए radical sign है इस radical sign को यहां से हटाना है और अगर अगर हमने हटा दिया तो हमने क्या कर दिया उसका rationalization कर दिया तो rationalization एक process है जिसके अंदर हम क्या करते हैं डिनोमिनेटर से irrationality को remove करते हैं I hope इसका meaning तो समझ में आ गया होगा लेकिन करते कैसे हैं वो कैसे करेंगे वो ध्यान से समझो इस root 2 में से हमें root को खतम करना है यह से तो यह कैसे किया जाएगा वो ध्यान से समझना चार पार different cases को समझते हैं और उसके बाद में हम लोग questions को करेंगे तो देखो यहां मैंने एक example बनाया है जैसे one upon root a कुछ भी हो सकता है root a के अंदर बस ध्यान रखना a क्या होगा कोई भी positive number है तो यह root है यहां पर irrationality है अभी और यहां पर यह भी लिखता हूं एक non-perfect square number non-perfect square number इसका क्या मतलब हुआ कि non-perfect है इसलिए irrational है अगर यह एक जगह पर perfect square number होता कोई four होता तो root four कितना हो जाता two हो जाता तो non-perfect square number है और a positive हमें यहां से root a से a हटाना है सबसे major काम हमारे को यह करना है तो देखो हम लोगोंने इससे last lecture में concept सीखा था कि अगर कैसे भी करके में root a का square बना दू यहां पर जो root a है ना इसका कैसे भी करे square बना दिया जाए तो धाए कि root का square किया जाता है तो root अड़ जाता है हमारा major काम यही तो था कि root को remove करना था तो यहाँ पे देखो जो root है जिसको हम यहाँ square root पड़ेंगे इसको हमने क्या कर दिया remove कर दिया remove करने के लिए हमें क्या करना पड़ा square करना पड़ा तो अपने मन से ऐसे तो नहीं करेंगे इस पूरे नंबर को क्या करेंगे square कर देंगे तो हम कुछ ऐसा change करेंगे जिसे इसके इस नंबर पे कोई फर्रक भी नहीं पड़े और नीचे square भी बन जाए तो square का मतलब क्या होता है square का मतलब होता है कि इसको two time multiply करने इसका मीनिंग यही तो है तो अगर मैं यहां क्या कर दू नीचे root A से multiply कर दू तो root A और root A multiply होके क्या बन जाएगा A बन जाएगा I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी लेकिन मैंने नीचे root A से multiply किया है तो यह number ही बदल गया तो अगर मैं same इससे ही क्या कर दू उपर भी multiply कर दू तो देखो root A से root A कर जाएगा वापस से क्या बचेगा 1 upon root A बच जाएगा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी कि मैंने यहां पर क्या किया तो अब क्या होगा 1 को root A से multiply करोगे तो root A बचेगा और नीचे root A को root A से multiply करेंगे तो कितना बन जाएगा A बन जाएगा क्या यहां से irrationality remove हो चुकी है क्या denominator में से denominator में से root ही तो remove करना था तो हमने क्या कर दिया denominator में से root remove कर दिया I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी तो कभी भी कुछ ऐसा number दिया हुआ है तो जो भी root का number दिया हुआ है उससे क्या करो numerator को भी multiply कर दो denominator को भी multiply कर दो I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को अब ऐसा हो तो क्या करे तो जैसे यहां पे तो irrationality नहीं है लेकिन इस वाले पार्ट में है ऐसे यहां पे इस वाले पार्ट में है जैसे यहां plus है तो यहां minus कर दिया फिर यहां दोनों parts में क्या है irrationality दीवी है यहां और यहां दोनों parts में क्या दीवी है irrationality दीवी है तो इनको कैसे remove किया जाएगा उसको समझते हैं तो देखो इस वाले चीज़ को मैंने यहां note कर दिया है तो आप चाहो तो यहां से लिख सकते हो अब देखो अब एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपने क्या किया rationality को remove करने के लिए किस से multiply किया था root A से तो यहां root A को क्या बोला जाता है rationalization factor यह rationalizing factor बोला जाता है rationalizing factor I hope आप लोगों को यह नाम याद रहेगा यह तो rationalization factor बोल दो यह rationalizing factor बोला जाता है किसको जिसको तुमने multiply किया था irrationality को remove करने के लिए यह rational बनाने के लिए तो उस वाले number को क्या बोला जाता है rationalizing factor या rationalization factor बोला जाता है I hope आप लोगों को इसका मतलब समझ में आ गया होगा अब इसको कैसे करें तो अभी मैंने यहापे तो आप लोगों को बताए कि square कर दो तो आप लोगों को यह मिल जाएगा क्या square करने जैसे अगर हम इसका भी square करने की कोशिस करें square करने का मतलब सेम इससे क्या कर दें multiply कर दे तो देखते हैं कि क्या बनता है कि अगर square करने से भी हमारा major काम है कि root B से root को हटाना है और नीचे किसी के उपर भी root नहीं रहना चाहिए तो B के उपर से root हटाने के लिए हम एक तरीका अपना सकते हैं कि वाई जैसे कोशिस करते हैं कि इसको इसी से multiply कर देते हैं तो whole square बन जाएगा whole square करने से देखा remove होती है या नहीं होती यहां करके देखते हैं तो हम क्या करें A plus root B को A plus root B से ही क्या कर दें multiply तो देखो यह दोनों सेम हैं तो इसको मैं whole square भी लिख सकते हूं तो whole square में क्या होता है तो यह वाला identity लगा सकते हूं प्लस 2A और B की जगे पर root B है जब आगे solve किया तो देखो A square इसका तो एका तो root है नहीं root B का square करा तो यहां से भी root हट गया यहां पर क्या बन गया 2A root B 2A root B अब देखो क्या problem हो गए यहां हमारे को यहां root दे रखा था हमने इसको square बनाने की कोसिस की लेकिन फिर से कहीं न कहीं वापस क्या आगई irrationality आगई इसका मतलब है कि हम लोग क्या नहीं कर सकते यह काम तो नहीं कर सकते कि इसका square बना दे यानि इसको हम लोग a plus root b से तो multiply नहीं कर सकते हैं तो फिर क्या करें तो इसके लिए हमें एक तरीका सोचना पड़ेगा हमें केवल root b से ही तो root अटाना है यही तो हमारा major काम है तो अगर कुछ ऐसा बने कि केवल किसका square हो जाए रूट b का square इसका भी हो जाए तो चलेगा लेकिन अगर root b का square हो जाए केवल बाकी part का square हो या नहीं हो इसका हो जाए तो हमारा क्या हो जाएगा root b से root हड़ जाएगा तो क्या करें तो द्यान से समझना मैं यहाँ पर समझा रहा हूँ अगर मैं इसी को क्या करूं इसके opposite sign से multiply कर दूं दांसर मेरी language पर ध्यान देना इसके opposite sign पर multiply कर दूं तो क्या बनेगा A minus root B बन जाएगा अब इससे फायदा क्या होगा देखो यहाँ यह identity बन गई क्या A minus B और A plus B मल्टिप्लाई में कैसे भी लिखा जा सकते हैं प्लस और माइनस वाला प्लस और माइनस वाला जैसे ही यह identity बनती है तो होगा क्या कि यहां A का भी square होगा minus root B का भी square तो A का square तो A square और root B का square B क्या अब इस वाली result में किसी भी number के उपर irrational मतलब radical sign आ रहा है क्या आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहां पे देखो किसी में भी root वाला मतलब root वाला sign नहीं आ रहा है तो हम बोल सकते हैं यह वाला number क्या हो गया अब irrational नहीं रहा यह क्या बन चुका है तो यानि कि हमें आप से अभी समझ में आता है कि अगर कहीं पे प्लस में दिया हुआ है ऐसा A plus root B सा A type का कुछ भी तो इससे irrationality को remove करने के लिए में क्या करना पड़ेगा इस वाले number को multiply करना पड़ेगा किससे मैं यहां कर देता हूं आगे अले step में root B का square और उपर इसको एक से multiply करेंगे तो क्या आएगा ऐसे कैसे आ जागा A minus root B I hope यह आप लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे तो ऊपर तो A minus root B हो गया और नीचे क्या हो गया A का square minus root B root B का square क्या होगा only B तो हमारा काम major काम यही था नीचे से root B से root अटाना था वो हमने अटा दिया और इससे कोई change भी नहीं आया क्योंकि इससे यह कटके वापस से क्या बन जाएगा यही पार्ट बन जाएगा तो यहां क्या होगा इस से multiply करने पर क्या हुआ यह इस denominator से irrationality को remove किया हमने तो यह क्या कहलाता है rationalizing factor या rationalization factor कहलाता है I hope यह चीज आप लगों को समझ में आ गई होगी तो कहीं पर A plus root भी दिया हुआ है तो उसका rationalization factor कितना होगा A minus root B अब इस वाले को करके बेखते हैं तो मैं पहले इसको remove कर देता हूँ तो देखो तो यहाँ देखो इसको इसके लिए मैं अभी बता देता हूँ जैसा यहाँ पे A plus root भी था न तो इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ अभी जो उपर लिखा था मैंने उसको तो A plus root B है तो square करेंगे तो क्या बनेगा A square plus root B का square B हो जाएगा और 2A root B लेकिन अगर हम इसको क्या करें A plus root B को multiply करें A minus root B से तो क्या बन जाएगा A square minus root B का square कितना हो जाएगा B हो जाएगा तो A square minus B तो हम कौन सा तरीका follow करेंगे यह वाला तरीका follow करेंगे ना कि यह वाला तो पहले वाले case में तो क्या करना था ये तरीका follow करना था इसमें ये तरीका follow नहीं करना कौन सा तरीका follow करना ये वाला तरीका अब देखो यहां बीच में minus आ गया तो दिमाग में बिठा लो हमें कुछ ऐसा बनाना है जिससे केवल B का root बने B का root remove हो तो यहां minus है तो अगर हम इसको क्या करें A plus root B से numerator को और A plus root B से denominator को क्या कर दे multiply कर दे तो क्या होगा देखो नीचे A plus B A minus B फिर बन गया तो उपर तो इसको इससे multiply करेंगे तो क्या बनेगा A plus root B और यहां पे क्या बन जाएगा नीचे A square minus root B का A square कितना होगा B हो जाएगा तो यहां पे इसको क्या बोलेंगे हम rationalization factor यह क्या हो जाएगा rationalization factor हो जाएगा किसका इसका दानक ना यह इसका rationalization factor है अब बात करते हैं इसकी यहां पे A का भी root है B का भी root है मतलब कुछ ऐसा बनाना है कि 1 का भी स्क्वाइर生 पीका भी स्काइर तो सेम होई काम करो ओपोजेट साइन से क्या कर दो मुल्टीप्लाई कर दो तो चैहा होगा देखो हरो रूट हमाई मैनस रूट भी और root a minus root b तो numerator को भी उससे multiply कर दिया denominator को भी opposite sign से तो इससे फाइदा क्या होगा नीचे क्या हुआ देखो उपर तो हो जाएगा root a minus root b क्योंकि 1 से multiply करेंगे तो यह आएगा नीचे क्या हुआ देखो a plus b a minus b बन गया इसको bracket में लिख सकते हैं तो root a का स्कॉर माइनस root b का स्कॉर और अगली स्टेप में क्या लिख सकते हैं उपर तो root a minus root b और नीचे क्या हैगा a minus b क्योंकि root a का स्कॉर तो a हो जाएगा root b का स्कॉर भी हो जाएगा बीच का minus आएगा यह वाला sign I hope आप लोगों को इस सारे cases समझ में आ रहे होंगे अभी questions में कैसे apply करते हैं वो हम करके देखेंगे तो यहाँ पर यह वाला part क्या क्या क्यलाएगा rationalization factor क्यलाएगा किसका इसका ठीक है अब यहाँ देखो यह negative आ गया थो हमें किस से opposite sign से multiply करना पड़ेगा तो root A plus root B और root A plus root B से multiply करना पड़ेगा तो उपर तो बनेगा root A plus root B एक से multiply होगा तो नीचे क्या बनेगा A minus B A plus B बन रहा है A minus B A plus B तो root A का square A हो जाएगा minus root B का square B हो जाएगा तो यहाँ इसको क्या बोलेंगे हम rationalization factor बोलेंगे rationalization factor of किसका rationalization factor of root A minus root B तो दिमाग में बिठालो कि करना क्या है opposite sign से multiply करना से नंबर से तो नीचे बन जाएगा A square minus B square टाइप का कुछ और अपने आप ही क्या हो जाएगा irrationality remove हो जाएगी whole square क्यों नहीं किया हमने इसका भी कारण में बता दिया क्या कि आगे solve करने पर वापस से क्या बन रही थी irrationality बन जाती थी इसलिए हम उस method को solve उस method से solve नहीं कर पाएगे तो हमें opposite sign से multiply करना है I hope आप लोगों को यह साभी cases आप समझ में आगे होंगे अब बस हमारे को इनके उपर questions करने है तो अभी आने वाले जितने भी मतलब दो पार्ट आने वाले दोनों पार्ट second और third part और आगे की slides सभी के उपर हमके वाल questions करने वाले different different type के questions होंगे कम से कम process करेंगे कि 30 से 40 questions हम इन तीनों lectures में आप लोगों को अच्छे से करवा दिये जाए तो देखो अब यहां क्या होगा नीचे रूट 5 दे रखा है अब ध्यान रखना यहां पर अभी 1 था तो उससे कोई मतलब नहीं है यहां पर भी 3 है तो वह 3 चलेगा रूट 5 दे रखा है तो इससे इराशनलिटी को हमें क्या दिया होगा है rationalize the denominator denominator को rationalize करना है मतलब denominator से irrationality को remove करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा नीचे root 5 है तो हम क्या कर दे इसको root 5 से multiply कर दे root 5 से divide कर दे या तो ऐसे बोला जा सकता है इसको root 5 से multiply करे root 5 से divide करे यह numerator को भी root 5 से multiply कर रहे है denominator को भी root 5 से multiply कर रहे है बोलने का तरीका है बस यह तो ऊपर तो हो जाएगा 3 root 5 और नीचे root 5 को root 5 से multiply करेंगे तो 5 देखो नीचे से root अट गया हमारा काम यही तो था रेस्नलाइच करना था तो आप लोगों कोई समझ में आगया होगा सिमिलर आगया वाला केस्टन करते हैं तो देखो यहां पर 2 से तो हमें कुछ नहीं करना तू तो चलने दो बस root 5 को अटाना है तो root 5 से क्या कर देए इसको ऊपर और नीचे multiply कर देते तो ऊपर तो हो जाएगा 3 root 5 और नीचे कितना हो जाएगा देखो root 5 को root 5 से multiply करेंगे तो 5 आएगा फिर 5 को 2 से multiply करेंगे तो 10 आएगा तो इसका result कितना आ गया 10 आगया आप लोगों को समझ में आगया होगा अब यहां ऊपर रूट दिया वाए उपर से में कोई मतलब नहीं हमें बस नीचे का रूट हटाना है तो नीचे रूट 3 है तो हम क्या करेंगे इसको numerator दोनों या हमारा क्या क्या कारेंगे और यहां पर यह क्या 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 एक होगा कि multiply करते वक्त यह द्यान नहीं रखते कि इसको इससे भी multiply करना है इससे भी multiply यह पूरा complete एक single term है तो इसको इससे multiply करेंगे तो root 2 को root 3 से multiply करो तो इसका भी हमने rule पढ़ा है कि root 2 multiply root 3 करना है दोनों की order same है तो दोनों को simply multiply करके क्या कर सकते हो common root लगा सकते हो तो यहां क्या बन जाएगा root 2 multiply root 3 कितना हो जाएगा root 6 plus root 5 को भी root 3 से करेंगे तो root 15 और नीचे कितना बन जाएगा root 3 को root 3 से multiply करेंगे तो 3 तो यह क्या आगया हमारा answer आगया max slide पर हम लोग कुछ questions और करते हैं इनको आप अच्छे से note कर लीजिए यहां पर जो काम की चीज है वो क्या है कि जब भी कभी rationalization करना होगा तो हमें सा opposite sign वाले से multiply करना है और जैसे इसका जो opposite sign होगा वो इसका क्या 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 आएगा rationalization factor क्या आएगा अगर इसका rationalization factor पाइंट करना हो तो वो यह होगा और इसका rationalization factor यह होगा I hope आप लोगों को इस सारी चीज अच्छे से समझ में आगई होगी वीडियो को पोज कीजिए इसको नोट कर लीजिए और नेक्स लाइट पर हम लोग कुछ और क्योसंस को देखते हैं अब हम रेस्टलाइजेशन के उपर कुछ क्योसंस को और सोल करके देखते हैं जिससे कि अभी हमने जो सीखा है वो अच्छे से हमारा क्लियर हो जाएगा तो देखो सेम क्योंर वो ही उस्सी दोनों को क्या कर ना पढ़ेगा रूट टु से नहीं yum और निदीज्ग करईगा और यहीं भूचेगा वापस अब इससे हो गा अगली स्टेप में क्या बन जाएगामारे पास 252 से 3 ना पड़ेगा रूट 6 हुग perform the मुझे करने तो यही क्या हो गया मारा फाइनल निगbuilding ego को यह समझ में आ गई अब यहां देखो नीचे रूट 5 है हमें केवल्ट डिन fly दिन है किल लाइसे नही difast cha करना आइस तो हमें EU मेपलाब नहीं तो हम क्या करेंगे numérator बैंप्रंगों को कर देंगे नीचे वाले से multiply कर देंगे to उपर अगया नीचे रूट 5 आपग सारणों मल्ीप्लाइन कर तो 5 modelo को illeg फील फाहिए आ औंव यह क्या are value to three places of the decimal हमारे को क्या करना है यह कुछ questions given है इन question को solve करके इनका result निकालना decimal के आगे 3 places तक करना है मतलब decimal के बाद में 3 digits आने चाहिए उसके आगे नहीं करना है हमारे को each of the following cases and given root 2 बराबर इतना दे रखा है root 3 बराबर इतना है root 4 5 इतना है root 10 इतना है जब यहां पर calculation करेंगे तो इनकी value जो भी यह बनेगा वह यूजोगा तो देखो एक तो तरीका है कि root 3 की value यह put करो कितनी है 1.732 यह put की और 2 में divide करने बेट जो तो अगर वह करने बेट होगे तो आप लोगों को बहुत ज्यादा problems होगी देखो decimal वाले number को अटाओ फिर उपर 3 0 लगेंगे फिर इससे इसको divide करेंगे proper तरीके से ऐसे लिखे divide करने बेट होगे फिर इतने की table बोलने बेट होगे तो इससे अच्छा है एक काम करते हैं हम लोग इन सब को यह वाला काम हम बाद में करेंगे पहले इन सब का rationalization कर देते हैं तो देखो rationalization करने से क्या फाइदा होगा वह आप लोगों को idea लग जाएगा यह तो जैसे इसको क्या करेंगे हम rationalization करेंगे तो क्या होगा 2 multiply root 3 और नीचे भी root 3 multiply root 3 तो उपर कितना बन गया 2 multiply root 3 और नीचे बना 3 अब हमें केवल लास्ट में देखो जो भी result आयगा ना उपर का उसको हमें किस से multiply कर डिवाइड करना पड़ेगा only 3 से तो हम अब वेल्यू पूट करके देखते हैं तो 2 multiply root 3 की value है 1.732 1.732 divide by 3 तो पहले उपर multiply कर लेते हैं तो देखो 2 2 जा 4 2 3 जा 6 2 7 जा 14 का 4 आएगा केरी 1 आ जाएगा 2 1 जा 2 और 1 3 और नीचे कितना है 3 अब 3 से divide करना है तो देखो 3 1 जा 3 फिर decimal आ गया 3 बचा कितना 1 फिर 16 हो गया 3 5 जा 15 फिर 1 बच गया 3 4 जा 12 हो गया फिर 2 बच गया फिर आगे क्या होगा आगे तक हमें आगे सोल भी नहीं करना हमारे को तो क्या है लाना है डेसिमल के तीन प्लेसे से निकालना था तो जो हमारा रिजल्ट आएगा वह कितना आएगा 1.154 आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी अब इसको करते हैं तो इसमें भी क्या करें सबसे पहले रिजिशन में क्या होगा 3 x root 10 divided by root 10 multiply root 10 तो उपर तो हो गया 3 root 10 नीचे हो गया only 10 तो देखो ऊपर 3 x root 10 की value कितनी दे रहे हैं 3.162 3.162 और मीचे कितना है 10 चल रहे हैं तो इस 10 से आगे हम लाग डिवाइट करने की जरुवत नहीं पड़े कि एक छोड के decimal लगा देंगे एक डिजिट चोड के पहले इसको multiply करते हैं 3 2 जा 6, 3 8 जा 18, 1, 3 बन जा 3 और 1, 4.339 और यहां पर क्या है नीचे 10 है तो 10 है तो एक डिजिट चोड के decimal लगेगा तो यह decimal कहां सिफ्ट हो जाएगा यहां सिफ्ट हो जाएगा तो यह क्या बना जीरो पॉइंट यहां लिख देता हूं 0.948 इतना ही लिखेंगे हैं क्योंकि अगले वाले डिजिट को हम क्या कर देते हैं रिमूव कर देते तो यह क्या हो गया हमारा final result हो गया I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सेक्षा प्लस फिर इंटा होगा तो बन जाएगा नीचे रुट टू रूट2 कि तो गा टू हो गा अब रूट्ट 10 की वेलव कर देते को टींटा हो गा state 2 से divide कर देंगे, तो देखा 2 और 4 कितना हो गया, 6 6 और 1, 7 1 और 4, 5 0.3 और 1, 4 divide by 2, अब इसको divide करो, 2 time divide वह 0.5 में 2 time divide होगा 4, फिर 1 बचा, फिर 8 time divide होगा, 16, फिर कितना बचा, 1, फिर कितना होगा, 8 तो इसका final result क्या आगा है, 2.288, I hope आप लोगों को यह समझ में आगया होगा, आप यह proper divide करके देख सकते हैं, मैंने यह आपर direct divide किया है, तो देखो same यह यह वाला question करते हैं, तो देखो root 5 से क्या करना पड़ेगा हमें दोनों को numerator, denominator को divide करना पड़ेगा, तो देखो क्या करें तो उपर तो कितना हो जाएगा? root 5 को root 2 से करेंगे, root 10 minus root 5 को 1 से करेंगे, तो root 5 divide by नीचे कितना हो जाएगा? 5, तो अब उपर देखो root 10 कितना है? 3.162 minus root 5 कितना है? 2.236 और divide by 5, तो देखो यह 2 में से 6 minus करना है, तो 2 में से तो होता है, इधर से एक बोरो करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? 12 minus 6 कितना हैगा? 6, इसके पास कितना बच किया? 5, 5 minus 3 करेंगे तो 2, तो यहाँ कितना है? 1 1 में से 2 minus नहीं होता, इधर से एक बोरो करेंगे तो यहां कितना हो जाएगा 11 11 में से 2 गया तो 9.0 और नीचे कितना है 5 अब इसको हमें डिवाइड करना है तो क्या करें तो 0 पहले starting में point आगे 9 में 1 time होगा बच्चा 4 4 के आगे 2 लगाएंगे 42 होगा फिर 5, 8 40 होता है फिर 2 बचेगा फिर 26 होगा 26 होगा तो क्या हो जाएगा 26 में 5 time जाएगा 5 से 25 होगा तो final result क्या आगा 0.186 I hope यह चीज़ आप लगों को समझ में आगी होगी इसको आप खुद डिवाइड करके देखना तो यह 4 examples हमारे क्या थे इस वाले question के तो हमने क्या किया यहां पर पहले rationalization करने के बाद में फिर value put करें अगर पहले value put कर देते तो बहुत ही complex हो जाता है हमारे को बहुत ज्यादा time लगता तो जैसे ही rationalization करेंगे तो हमारे को क्या हो जाएगा एक simple expression बन जाएगा उसमें value put करके result निकालना ज्यादा असान है नेक्स लाइट में 4-5 questions आप लोगों को और करोंगा तो देखो express each of the following with rational denominator मतलब denominator को हमें क्या लाना है rational बनाना अभी देखो irrational दे रखा होगा यह एक rational number है irrational number है यह हम अलवेडी पढ़ चुके है एक rational number और irrational number का sum क्या होता है तो यह overall पूरा क्या है rational तो अभी-अभी मैंने last slide पे बताए कि अगर कहीं पे बीच में plus है तो irrational को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा इसके opposite sign वाले से क्या करना पड़ेगा हमारे को multiply करना पड़ेगा numerator denominator को उपर भी 3-root 2 से multiply कर दिया नीचे भी 3-root 2 से यह 3-root 2 यहाँ पे rationalization factor के लाप है किसका 3-root 2 का अब उपर देखो क्या होगा 3-root 2 को बन से करेंगे तो multiply ऐसे कैसे आ गया नीचे a plus b a minus b बन गया यानि a का square 3 का square minus root 2 का square तो उपर तो हो गया 3-root 2 और नीचे कितना हो जाएगा root 3 का square 9 और root 2 का square 2 तो 3-root 2 और नीचे 9-2 कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा I hope आप लोगों कोई समझ में आ गया होगा फिर अगला करते हैं तो देखो उपर 16 है तो ऐसे कैसे चलेगा नीचे 14-5 है तो आब इसको rationalization करना पड़ेगा 14-5 है तो प्लस वाले से क्या करना पड़ेगा sorry 40 नीचे 41 है तो उपर क्या करना पड़ेगा 41 प्लस 5 से multiply करना पड़ेगा एक चीज़ और notice करना कि यहाँ पर only 41 के root है 5 पे नीचे ब्यान रगना तो उसके opposite sign से multiply कर दिया यह rationalization factor है किसका इसका तो उपर देखो यह इससे भी multiply होगा और यह इससे भी होगा तो इसको जब इससे करेंगे तो क्या होगा 16-41 प्लस इसको इससे करेंगे तो कितना होगा 16-5 जा 80 बीच में प्लस था तो प्लस नीचे देखो 41 root 41 का square minus 5 का square तो उपर तो कितना मन गया 16 root 41 आप चाहो तो एक काम करो 16 को इससे चलो कर दिया multiply तो कोई बात नहीं है आप चाहो तो multiply नहीं भी कर सकते एक काम करता हूँ मैं इसमें 16 common ही ले लेता हूँ अभी के लिए तो यहां तो 41 बचेगा यहां क्या था 5 इससे फाइदा क्या होगा अभी आप लोगों को अगली स्टेप पर पता चल जाएगा देखो root 41 का स्कॉयर कितना होगा 41 minus 5 का स्कॉयर 25 जब नीचे आगे स्वोल करेंगे तो देखो ऊपर तो कितना है root 41 plus 5 और नीचे 41 minus 25 करेंगे तो 16 बन जाएगा root 41 plus 5 I hope आप लोगों को यह दोना एक्जामपल्स भी अच्छे से समझ में आ गए होगे इसको भी अच्छे से आप नोट कर लीजे नेक्स राइट पर कुछ क्वेसंस और सोल करते हैं इसके साथ फिर हमारा लेक्चर फिनिस हो जाएगा तो देखो यह थोड़े से अच्छे लेवल के questions है इनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना क्या बोला है 30 upon 5 root 3 minus 3 root 5 इसका हमें क्या करना है denominator का rationalization करना है ठीक है denominator का हमें rational form में convert करना है तो देखो यहां पर 3 का भी रूट है 5 का भी रूट है यह इस पूरे टर्म यह इससे भी rationality को अटाना इससे भी अटाना है तो यह दिमाग में बिठा लो कि अगर नीचे negative sign दे रखा है तो हमें क्या करना पड़ेगा इससे rationality को अटाने के लिए नीचे वाले sign के opposite sign से multiply divide करना पड़ेगा तो यहां कितना आएगा 5 root 3 plus 3 root 5 ऊपर भी कितना होगा 5 root 3 plus 3 root 5 और यह वाला पार्ट क्या कहलाता है यह जो 5 root 3 plus 3 root 5 rationalization factor कहलाता है किसका इस वाले का I hope आप लोगों के समझ में आ गई होगी अब multiply करना है तो यह 13 दोनों से होगा तो मैंने बता है कि कोसिस करो कि इसको पहले ऐसे ही लिख लो कि हो सकता है कि आगे नीचे denominator में कुछ ऐसा बन जाए जो आगे से cancel हो जाएगा तो हम लोग एक काम करते है इसको पहले 3 root 5 का square वह एक इतना है 5 root 3 minus आएगा बीच में भी कितना 3 root 5 का square अगली step में क्या होगा देखो उपर तो क्या बना 30 multiply 5 root 3 plus 3 root 5 और नीचे देखो कैसे solve करेंगे इसको यहां क्या होगा 5 का भी square होगा root 3 का square होगा 5 का square कितना होगा 25 root 3 का square कितना होगा 3 तो 25 को 3 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 75 minus यहां पर 3 का square कितना होगा 9 root 5 का square होगा 5 9 5 जब 45 तो देखो नीचे आगे solve करोगे तो वह कितना होगा अगली step में करना है आप लोगों को मैं लिख रहा हूँ 30 हो जाएगा 75 minus 45 और इस 30 से 30 remove हो जाएगा बतलब cancel हो जाएगा तो कितना होगा 5 root 3 plus 3 root 5 इसका क्या आगया result आगया आप लोगों कोई अच्छे से समझ में आगया होगा यहां पर multiply कैसे कर रहा हूं divide कैसे कर रहा हूं इसको समझने के लिए आप लोगों को इससे पहले की दोनों lectures को अच्छे से समझना पड़ेगा तब ही आप लोगों कोई basic से multiply करना है तो नीचे कितना 2 root 2 minus root 3 है तो 2 root 2 plus root 3 और 2 root 2 plus root 3 से हमें क्या करना है multiply करना है फिर अगले step में क्या लिखे अब देखो ऊपर नीचे तो क्या बनेगा a minus b का all square बन जाएगा sorry a minus b a plus b यानी a square minus b square बन जाएगा तो नीचे तो क्या हो जाएगा 2 root 2 का square minus b यानी की root 3 का square I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब उपर क्या है बेको यह वाला time इन दोनों से multiply होगा यह one भी क्या होगा इन दोनों से multiply होगा तो पहले root 3 को इन दोनों से करते हैं तो root 3 को root 2 से करेंगे root 6 और 7 में 2 भी है तो कितना हैगा 2 root 6 plus root 3 को root 3 से करेंगे तो कितना बन जाएगा 3 फिर plus फिर 1 को इन दोनों से करेंगे 1 को इससे करेंगे तो 2 root 2 फिर 1 को इससे करेंगे तो root 3 I hope यह चीज़ पर आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि पहले root 3 को दोनों से multiply करना फिर 1 को दोनों से multiply करना यह actual में break it में है यह समझ लो ठीक है यह पूरा term है यह पूरा एक single फिर नीचे क्या करेंगे तो देखो उपर तो कुछ aid नहीं हो रहा है कोई like होता तो 8 कर सकते थे कोई भी like नहीं है तो ऐसे कैसे चलने देंगे मैं dash dash कर देता हूँ यह पर ठीक है यह ऐसा कैसा repeat होगा यह पर नीचे कितना होगा देखो 2 का square 4 root 2 का 2 4 को 2 से multiply करेंगे 8 minus root 3 का 3 तो नीचे कितना आ जाएगा 5 5 आ जाएगा 8 minus 3 समझ में आ गया होगा max similar ऐसा ही क्यों इसमें भी क्या करना है तो इसको 2 root 5 plus root 3 plus 3 से multiply और divide करना पड़ेगा तो नीचे तो क्या बन जाएगा 2 root 5 minus 3 मतलब इसका भी square और इसका भी square हो जाएगा a minus b का square मतलब a minus b plus b है तो a square minus b square बन जाएगा उपर क्या होगा पहले इसको इन दोनों से करना पड़ेगा फिर 1 को दोनों से तो 1 को इन दोनों से करेंगे तो क्या है गा 2 root 5 plus 3 यह आगे इसको इससे करें तो देखो 3 को 2 से किया 6 root 2 को root 5 से करेंगे root 10 तो कितना मना 6 root 10 plus फिर 3 root 2 को 3 से करेंगे देश्टेस ठीक है 11 निये ध्यान रखना है नीचे देखो 2 का स्कार 4 होगा रूट 5 का 5 होगा 4 को 5 से मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 20 माइनस 3 का स्कार 9 तो फाइनल इजल क्या है 6 रूट 10 प्लस 9 रूट 2 प्लस 2 रूट 5 प्लस 3 डिवाइड बाइ 20 माइनस 9 कितना हो जागा 11 तो यह हमारा अंसर होगा आप लोगों को यह भी अच्छे से समझ में आगया होगा एक लास्ट क्येस्टन और देख लेते हैं हम लोग तो देखो 6 माइनस 4 रूट 2 डिवाइड बाइ 6 प्लस 4 रूट 2 तो नीचे वाले के उपजूट साइन से क्या करना है हमारे को डिनोमिनेटर वाले के उपजूट साइन से मल्टिप्लाइ करना है तो क्या आएगा 6 minus 4 root 2 divide by 6 plus 6 minus 4 root 2 तो नीचे क्या बन रहा है नीचे तो A minus P A plus P बनेगा यानि कि A का square minus 4 root 2 का square अब उपर क्या बन रहा है वो जान से देखो यहाँ पर भी A minus P यहाँ भी A minus P यानि दो बार आ गए तो हम इसका क्या बोल सकते है उपर बन जाएगा whole square क्योंकि दो time multiply हो रहा है same number तो whole square बोल सकते है तो अब उपर whole square वाली identity लगा देंगे नीचे A square minus B square वाला हो जाएगा तो उपर क्या होगा बीच में minus है तो minus वाली लगे कि A square यानि 6 square plus B square यानि 4 root 2 square minus 2 A की जगए पर 6 और B की जगए पर 4 root 2 नीचे 6 square कितना होगा 36 minus 4 का square 16 होगा root 2 का 2 होगा 16 को 2 से multiply करेंगे तो 32 आएगा उपर देखो यहां कितना होगा 36 हो गया plus 4 का square कितना होगा 16 root 2 का 2 होगा 16 को 2 से multiply करेंगे 32 minus देखो याँपे 26 जा 12, 12 फोर जा, 48 और root 2 और divide by नीचे देखो कितना आ गया, 4 आ गया अब उपर देखो, इन दोनों को add करो यह कितना हो गया, 8, 68 हो जाएगा minus 48, root 2 divide by 4, अब देखो उपर कुछ common आ रहा है क्या, उपर देखो 4 common आ रहा है, तो 4 common लेंगे तो यहां तो 17 बचेगा minus 12 root 2 और नीचे कितना है, 4, तो यह 4 से 4 cancel हो जाएगा, यह नहीं, final result कितना आएगा, 17 minus 12 root 2, I hope आप लोगों को यह अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो यह हमारा क्या है, final answer होगा इसको आप अच्छे से समझे, इसको note कर लीजे, इसे के साथ हमारा rationalization का part 1 खतम होता है, जो कि हमारा lecture 7 था, lecture 8 में भी हम लोग rationalization ही पड़ेंगे, और lecture 9 भी हमारा यही होगा, लेकिन दोनों में हम क्या करने वाले हैं, अलग-अलग standard के high level के questions करने वाले हैं, जो कभी ना कभी NTSC में पूछे हुए हैं, और उनको करने में हमारे को थोड़ा सा time भी लगेगा और थोड़ा सा दिमाग भी चलाना पड़ेगा, ज्यादा ठीक है, तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए जिसे कि आगे आने वाले सभी लेक्चर्स के आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और अगर आप लोगों के कोई प्रोब्लम है तो वो आप हमारे को कोमेंट में बता सकते हो आगे आने वाले किसी लेक्चर में आप लोगों के सभी डाउट्स को सोल करने की कोशिस करेंगे तब तक के लिए थेंक्यू